तो आज हम बनाने वाले हैं रबड़ी की रेसिपी। तो क्या होता है, कभी-कभी घर पर मेहमान आ जाते हैं और मिठाई सबके घर में अवेलेबल नहीं होता है, तो क्यों ना हम एक ऐसी मिठाई बनाएं जो खाने में भी काफ़ी स्वादिष्ट लगती है और टाइम भी कम लगता है बनाने में, और इसके सारे सामान हमारे घर पर मौजूद रहते हैं। तो ब्रेड दूध तो सबके घर पे होता है। तो चलिए आज हम ब्रेड और दूध से बनाने वाले हैं एकदम स्वादिष्ट रबड़ी की रेसिपी। तो रबड़ी बनाने के लिए ये देखिए मैंने नॉर्मल ब्रेड लिए हैं, ये घर में सबके अवेलेबल होते हैं। तो इसे मैं साइड से काटूंगी नहीं और इसे डायरेक्ट हम तोड़कर इस तरह से मिक्सी जार में डाल देंगे। तो चलिए सारे ब्रेड को तोड़कर हम मिक्सी जार में डाल देते हैं। तो ये देखिए मैंने डाल दिए। अब इसको हम अच्छी तरह से पीस लेंगे। तो ज्यादा महीन नहीं करना, इस तरह से दरदरा रखना है। देखिए उठा के दिखाते हैं हम आपको, इस तरह से मोटा और हल्का दरदरा रखना है। तो चलिए अब इसको हम साइड कर लेते हैं। और ये गैस पे मैंने एक बर्तन को बैठा दिए हैं। तो बड़ा सा बर्तन है और इसमें मैं 3 चम्मच लगभग चीनी डालूंगी और इसे कैरेमल कर लूंगी, क्योंकि क्या होता है कैरेमल करने के बाद रबड़ी में जो कलर होते हैं वो कलर खिल के आता है। तो मैं इसमें कोई कलर यूज नहीं करूंगी, ना ही केसर का उपयोग करूंगी। ये चीनी के ही कलर से बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। तो ये देखिए मेरा चीनी कैरेमल हो चुका है, हल्का गोल्डन हो चुका है इसका कलर। तो अब इसमें हम दूध डालेंगे। तो मैंने आधा किलो दूध लिए हैं और इसे हम डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से चलाएंगे जब तक इसमें उबाल ना आ जाए। और दूध में जो बचा हुआ मलाई था उसे भी हम इसमें डाल देंगे। तो चलिए डालकर इसको अच्छी तरह से चला लेते हैं। अब इसमें हम 5 से 6 इलायची इसे मैंने थोड़ा रफली कूट लिए हैं, अब इसको हम डाल देते हैं। और ज़्यादा नहीं, 3 चम्मच हम चीनी डालेंगे, ज़्यादा मीठा हमको नहीं बनाना है। तो चीनी मैंने डाल दी है। अब इसको चलिए अच्छी तरह से चला लेते हैं और इसको डबकने देंगे, थोड़ा थोड़ा दूध हमारा गाढ़ा हो जाए। तो ये मेरा दूध उबल चुका है। अब इसमें हम कॉर्नफ्लावर डालेंगे। तो ज़्यादा नहीं, 1 चम्मच कॉर्नफ्लावर को हम पानी में घोल लेंगे इस तरह से, और घोल के ही डालेंगे, इस तरह से नहीं डालेंगे। तो घोल के डालेंगे, ज़्यादा हमको दूध गाढ़ा नहीं करना है, हल्का गाढ़ा करना है। तो चलिए इसको डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह से चला लेते हैं। तो काफ़ी स्वादिष्ट लगती है रबड़ी की रेसिपी, एक बार अपने घर पे जरूर ट्राई करिएगा। तो चलिए इसको उबाल आने देंगे अच्छी तरह से। उबलने के बाद ये क्या होगा, गाढ़ा होते जाएगा। तो ये देखिए उबल चुका है और ये देखिए हल्का गाढ़ा हो चुका है हमारा दूध। तो अब इसमें हम ब्रेड जो मैंने मिक्सी में पीसे थे उसे हम डाल देंगे। तो चलिए सारे ब्रेड को डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह से चला लेते हैं। और ज्यादा नहीं, हम थोड़ा लगभग 5 मिनट हम इसको पकाएंगे। तो ये देखिए मेरा लगभग गाढ़ा होते जा रहा है, तो थोड़ा इसको और गाढ़ा करेंगे। तो ये रबड़ी खाने में काफी स्वादिष्ट लगती है और इसमें हम कोई ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे, ऐसे ही खाने में स्वादिष्ट लगती है। और अगर आप डालना चाहेंगे तो डाल सकते हैं। तो ये देखिए मेरा रबड़ी कंप्लीट हो चुका है, एकदम गाढ़ा हो चुका है। तो अब चलिए अब इसको हम उतार लेते हैं। तो फ्रेंड्स मेरी ये रबड़ी की रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक नहीं करना भूलिएगा। तो मिलते रहेंगे ऐसे ही नई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।